हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल GK GSS में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको अपनी इस वीडियो में शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 जो हुई है उसके बारे में बताएंगे और पूरा विस्तार से डिटेल से बताएंगे किन लोगों का होगा, कितना CUTOFF गया है, किन लोगों की नियुक्ति होगी, किन लोगों की नियुक्ति नहीं होगी। तो हम अपने इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे। तो देखिए, इसमें CUTOFF जो जारी किया गया है सामान्य वर्ग के लिए पैंसठ परसेंट है, सत्तानबे नंबर, व आरक्षित वर्ग, जितने भी आरक्षित वर्ग वर्ग हैं, चाहे ओबीसी हो, एससी, एसटी, जितने भी लोग हैं, सबका CUTOFF साठ परसेंट यानी नब्बे नंबर गया है। तो देख लेते हैं इसमें क्या कहा गया है कि उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षकों की भर्ती के लिए हुई परीक्षा के अगले ही दिन सोमवार को CUTOFF जारी हो गया है। सामान्य वर्ग में पैंसठ परसेंट और आरक्षित वर्ग ओबीसी, एससी, एसटी में साठ परसेंट अंक पाने वाले सफल माने जाएंगे। सीएम योगी आदित्यनाथ व बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री अनुपमा जायसवाल की हरी झंडी के बाद CUTOFF जारी किया गया है। आप लोगों का परिणाम जो है वो 22 जनवरी को आ जाएगा। 15 फरवरी तक नियुक्ति पत्र जिन लोगों का हुआ रहेगा नियुक्ति पत्र उनको दे दिया जाएगा। और न्यूनतम CUTOFF हमने आपको बता ही दिया है कि सत्तानबे व नब्बे नंबर है। तो अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा प्रभात कुमार ने बताया कि परिणाम 22 जनवरी को जारी कर नियुक्त का विज्ञापन नियुक्ति का विज्ञापन जारी करवा दिया जाएगा। 15 फरवरी तक भर्ती कार्रवाई पूरी कर सफल नियुक्ति पत्र देने की तैयारी है। पिछली भर्ती परीक्षा में जो है इसमें बताया गया है कि 40 से 45 व 40 परसेंट CUTOFF था। हम आगे आपको बताएंगे किन लोगों का इसमें होगा, कितने लोगों का लगभग होगा, कितने लोगों का नहीं होगा। इसमें ये कहा गया कि अगर ज़्यादा अभ्यर्थी सफल हुए तो बनेगी मेरिट। आपको क्या लगता है कि ज़्यादा अभ्यर्थी सफल होंगे? इतना ज़्यादा CUTOFF दे दिए हैं, जब टेट में इतना ज़्यादा CUTOFF देने कम CUTOFF रहता है तब इतने अभ्यर्थी सफल होते हैं। तो सोचिए इसमें पेपर भी टफ आया था, तो इस हिसाब से हो सकता है कि सीटें बच भी सकती हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा पास होने की उम्मीद नहीं है लोगों की, क्योंकि CUTOFF हाई है। अगर है भी, अगर उनहत्तर हज़ार से ज़्यादा लोगों का हो जाता है तो फिर मेरिट बनेगी, अगर उनसे कम रहता है तो किसी की भी मेरिट बनने का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है। सभी लोग को नियुक्ति मिलनी ही मिलनी है अगर उनहत्तर हज़ार से कम लोग पास होते हैं तो। तो ये तो पता चलेगा बाईस तारीख को कि कितने लोग पास हुए हैं, वो उस टाइम पता चलेगा। लेकिन उसके पहले अगर उससे ज़्यादा अभ्यर्थी सफल होते हैं तो क्या होगा। उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती में न्यूनतम उत्तीर्ण अंक पिछली परीक्षा के मुकाबले जो है बीस फीसदी बढ़ गया है। हालांकि परीक्षार्थियों की संख्या ज़्यादा होने की वजह से इस परीक्षा में पद के सापेक्ष अधिक अभ्यर्थी पास होने की उम्मीद है। परीक्षार्थी की संख्या जो थी चार लाख दस हज़ार थी, इसलिए परीक्षा में ज़्यादा अभ्यर्थी पास होने की उम्मीद है। तो आप लोग देखिए कि ज़्यादा अभ्यर्थी पास होते हैं या कम अभ्यर्थी पास होते हैं। जैसे भी अगर ज़्यादा अभ्यर्थी पास हो रहे हैं तो अभ्यर्थियों की मेरिट बनेगी, उनकी एकेडमिक मेरिट भी ली जाएगी। प्रदेश के सभी मंडल मुख्यालयों में छः जनवरी को आयोजित सहायक अध्यापक भर्ती लिखित परीक्षा चार लाख इकतीस हज़ार, जिसमें से चार लाख दस हज़ार चार सौ चालीस अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी थी। शिक्षक भर्ती में आवेदन अधिकारी होंगे जो जो लोग उत्तीर्ण हैं, न्यूनतम उत्तीर्ण अंक हासिल कर लिए हैं, वही लोग उत्तीर्ण माने जाएंगे। आज आपकी ANSWER KEY आएगी, उसके बाद आपको पता लग जाएगा कि हाँ कि, कितने लोगों का उसमें सिलेक्शन हुआ है, कितने लोगों का नहीं हुआ है। पिछली पिछली बार जो है चालीस और पैंतालीस परसेंट CUTOFF थी, लेकिन बाद में उसे सरकार ने कम किया था, तब लोग हाई कोर्ट चले गए थे, जिससे CUTOFF को जो दोबारा कम किए थे उसे निरस्त कर दिया गया था। और शिक्षा मित्र भी विरोध में उतर आए हैं इस समय, इससे संबंधित न्यूज़ है। सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में तय CUTOFF का शिक्षा मित्रों ने विरोध किया है, क्योंकि शिक्षा मित्र इतनी ज़्यादा CUTOFF दे दिए, शिक्षा मित्रों के लिए दिक्कत हो जाएगी। तो उत्तर प्रदेश दूरस्थ बीटीसी बीटीसी शिक्षक संघ के अध्यक्ष अनिल यादव ने कहा कि सामान्य के लिए पैंसठ और आरक्षित वर्ग के लिए साठ प्रतिशत CUTOFF तय करने से शिक्षा मित्र भर्ती से वंचित हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि शिक्षा मित्र इनके खिलाफ इलाहाबाद उच्च न्यायालय में याचिका दाखिल करेंगे। तो मतलब ये भी भर्ती को ये लोग कोर्ट में ले जाना चाहते हैं, तो इसलिए देखिए क्या असर पड़ता है भर्ती पर। तो फ्रेंड्स, हमारे इस वीडियो में बस इतना ही, और कोई अपडेट आएगा तो हम आप लोगों को तुरंत बताएंगे। जैसे ही ANSWER KEY आएगी हम आप लोगों तक वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।